अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन कराने जा रही हूँ। जी बिल्कुल, सब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी कि जिसका आंसर आप लोगों को लिख कर देना होता है, उन सभी सब्जेक्टिव क्वेश्चन को जो कि बहुत ज़्यादा VVI यानी कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, उन सभी सब्जेक्टिव क्वेश्चन को मैं आज के इस वीडियो में कराने जा रही हूँ। देखिए, आप लोगों के उर्दू के बुक से सभी सब्जेक्टिव क्वेश्चन को इकट्ठा करना, फिर देखना कि कौन कौन से सब्जेक्टिव क्वेश्चन एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, कौन कौन से सब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछने की संभावना है, सभी तरह के मतलब क्वेश्चन को इकट्ठा करके मथापेची करके आप लोगों के लिए आने वाले एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार करना, मतलब ये बहुत ज़्यादा कठिन और मतलब थोड़ा टाइम लगता है। और आप लोगों का बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रहा था कि मतलब ट्वेल्थ क्लास का मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव कराने के लिए, तो थोड़ा सा मतलब देर हो गई वीडियो अपलोड होने में, लेकिन कोई बात नहीं, देर आए लेकिन दुरुस्त आए। भले ही यूट्यूब पर एंट्री थोड़ी लेट हो लेकिन उसका कॉन्टेंट ज़बरदस्त होना चाहिए, ठीक है। तो जितना भी मैं सब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊंगी, देखिए मैं पूरा बोर्ड पर लिख दी हूँ, अभी इतना ही क्वेश्चन नहीं है, अभी और भी है। तो जितना भी मैं सब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊंगी उन सभी सब्जेक्टिव क्वेश्चन को आप लोगों को ध्यान से देखना है, उसको समझना है। मैं हर एक एक क्वेश्चन का आंसर बताते जाऊंगी और आप लोगों को हर एक एक क्वेश्चन का आंसर याद करते जाना है, ठीक है। याद रहे, मैं जितना भी क्वेश्चन कराऊंगी अगर उन सभी क्वेश्चन पर आप लोगों का कमांड हो जाता है, उन सभी क्वेश्चन का आंसर आप लोग याद कर लेते हैं, तो आप लोगों के लिए आपका आने वाला एग्जाम हलवा लगने लगेगा। इतना इंपॉर्टेंट ये सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि वीडियोस को लाइक शेयर वगैरह कर दीजिएगा। तो अब चलिए बिना देर के वीडियो की शुरुआत करते हैं और हर एक एक क्वेश्चन का मैं आंसर देना स्टार्ट करती हूँ। देखिए, सबसे पहला सवाल है कि फरहतुल्लाह बेग और मियादानी मौलवी साहब के घर क्यों जाते थे। देखिए, फर्स्ट चैप्टर का क्वेश्चन है और मैं आप लोगों के उर्दू के बुक का लगभग चैप्टर को कंप्लीट करा चुकी हूँ, कुछ ही चैप्टर बचे हैं क्योंकि मैं देखिए आप लोगों का एग्जाम बहुत ही नज़दीक है, इसीलिए मैं आप लोगों को मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन कराना ज़रूरी समझी, क्योंकि मैं तो मेन मेन जो इंपॉर्टेंट चैप्टर है उसको तो आप लोगों को पढ़ा ही चुकी हूँ। और जितना भी मैं क्वेश्चन उठाई हूँ, ये अगर मेरा आप लोग वीडियो देखे हैं, चैप्टर को पढ़े हैं, तो इन सभी क्वेश्चन का आप लोग खुद से आंसर दे सकते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि फरहतुल्लाह बेग और मियादानी मौलवी साहब के घर क्यों जाते थे। तो फरहतुल्लाह बेग और मियादानी जो है वो मौलवी साहब के घर तालीम हासिल करने के लिए जाते थे, पढ़ने के लिए जाते थे, ठीक है। फरहतुल्लाह बेग और मियादानी एक दूसरे के जिगरी दोस्त रहते हैं, ठीक है, क्लासमेट रहते हैं, और ये दोनों जन मौलवी साहब के घर पढ़ने के लिए जाते हैं, पढ़ाई करने के लिए। चलिए दूसरा सवाल है, किस अरबी शायर से मुताल्लिक़ सबक को पढ़ने के दौरान पढ़ाने के दौरान मियाँ रज़ा की छुट्टी हो गई। क्वेश्चन के कहने का मतलब ये है कि कौन थे, कौन वो अरबी शायर हैं जिनकी, कौन वो शायर हैं जिनकी शेर पढ़ते वक्त मियाँ रज़ा की छुट्टी हो गई, यानी कि मियाँ रज़ा को क्लास से निकाल दिया गया, ठीक है। तो वो थे मुतनब्बा। मुतनब्बा की शेर पढ़ते वक्त मियाँ रज़ा बहुत ज़्यादा गलती किए और ये गलती को देखकर मौलवी साहब बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए और बोले कि तुम कल से मत आना पढ़ने के लिए, और उनका उन, मियाँ रज़ा की छुट्टी हो गई। ठीक है, तीसरा सवाल देखिए, फ़रहतुल्लाह बेग शेरख्वानी में किस तरह की गलतियाँ किया करते थे? फ़रहतुल्लाह बेग जो है वो शेर पढ़ते वक्त एराब की गलतियाँ किया करते थे, ज़बर को ज़ेर, ज़ेर को पेश, पेश को तस्दीद, यानी कि ज़बर ज़ेर की गलती किया करते थे। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर कि फ़रहतुल्लाह बेग जो है वो शेर ख्वानी के दौरान यानी कि शेर को पढ़ते पढ़ने के दौरान वो क्या करते थे, एराब की गलती किया करते थे। चार नंबर सवाल देखिए कि मियादानी शेर पढ़ने में किस तरह की गलतियाँ किया करते थे? तो मियादानी जो हैं वो शेर पढ़ते वक्त वो शेर को नस्र की तरह पढ़ दिया करते थे। ठीक है, जैसे कि शेर व शायरी को शेर व शायरी के अंदाज़ में न पढ़ा जाता है, तो मियादानी शेर व शायरी को उसकी अंदाज़ में नहीं पढ़ा करते थे, वो कहानी की अंदाज़ में पढ़ दिया करते थे। ठीक है, तो ये इनसे गलतियाँ होती थी। अब देखिए अगला सवाल कि मिट्टी का तेल बिल्कुल बेगर्ज और बेताल्लुक़ है कैसे? मिट्टी का तेल जो है वो बिल्कुल बेगर्ज और बेताल्लुक़ है, क्योंकि मिट्टी के तेल से किसी का रिश्ता नहीं है, क्योंकि मिट्टी के तेल की रोशनी में कोई शराबी शराब ख्वारी करे, नमाजी नमाज़ पढ़े, कोई स्टूडेंट पढ़ाई करे, इससे कोई मतलब नहीं होता है मिट्टी के तेल का। मिट्टी के तेल का मतलब एक ही काम होता है, सिर्फ रोशनी देना। ठीक है, अब इसकी रोशनी में कोई कुछ भी करे, इससे कोई भी मिट्टी का तेल का ताल्लुक नहीं है, तो इसीलिए जो मिट्टी का तेल है बिल्कुल बेगर्ज और बेताल्लुक है। ठीक है, आगे देखिए रॉकफेलर कौन था और वह दौलतमंद कैसे बना? तो रॉकफेलर जो था ना वो अमेरिका का बिजनेसमैन था, जो कि मिट्टी की तेल की बिजनेस करता था और मिट्टी की तेल की बिजनेस करते करते वो एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन बन गया। ये हो गया आप लोगों का आंसर। और देखिए आगे, मिट्टी के तह में कौन कौन से ख़जाने कुदरत ने छुपा रखे हैं? ठीक है, तो मिट्टी की तह में सोना, चांदी, हीरा, जवाहरात, ठीक है, ये सारी जो ख़जाने हैं कुदरत ने छुपा रखे हैं। और इसके अलावा इसी मिट्टी के तह में एक चिकना बदबूदार पानी, जिसको आमतौर पर हम मिट्टी का तेल कहते हैं, कुदरत ने छुपा रखा है। ये हो गया आप लोगों का आंसर। आठ नंबर सवाल देखिए, सैयद सुलेमान नदवी की पैदाइश दसना बिहार के किस ज़िले में हुई? तो सैयद सुलेमान नदवी की पैदाइश हुई थी बिहार के नालंदा ज़िला में। ये हो गया आप लोगों का आंसर। इंशाइया में अदम तकमील ऐब है या हुनर वाज़ह कीजिए। यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि इंशाइया में अदम तकमील यानी कि अधूरापन ऐब है या फिर हुनर। तो इंशाइया में अदम तकमील जो है वो हुनर है, क्योंकि अधूरापन जो है इंशाइया में होना चाहिए। इंशाइया को ले जाकर लास्ट में ऐसे ख़त्म किया जाता है कि उस कहानी का एंड नहीं मालूम चलता है, उस कहानी को अधूरा छोड़ दिया जाता है लास्ट में, ताकि जो पढ़ने वाला है वो खुद सोचे कि आगे क्या हुआ है। ठीक है, जैसे कि आप कोई फिल्म मूवी देखते हैं ना, कोई कोई सी कोई कोई ऐसी मूवी होती है जिसको ले जाकर लास्ट में अधूरा छोड़ दिया जाता है, उसके बाद हम लोगों को खुद से ही अंदाज़ा लगाना होता है कि मतलब आगे लास्ट मतलब आगे क्या हुआ होगा। बिल्कुल उसी तरह इंशाइया को भी लास्ट में ले जाकर अधूरा छोड़ा जाता है ताकि इंसान जो है, जो पढ़ने वाला है, वो खुद सोचे कि आगे क्या हुआ होगा। तो ये जो है इंशाइया में हुनर है, ऐब नहीं है।
आगे बढ़िए, हिजरत का इस्तेहकाम, हिजरत इस्तेहकाम की अलामत है कैसे? जी बिल्कुल, हिजरत जो है वो इस्तेहकाम की अलामत है। हिजरत कहते हैं माइग्रेशन को, एक स्थान को छोड़कर दूसरे स्थान पर चले जाना ही हिजरत कहलाता है। तो हिजरत जो है माइग्रेशन, वो इस्तेहकाम यानी कि स्टेबिलिटी की अलामत है, क्योंकि इस दुनिया में जितने भी इंसान हैं वो सभी लोग हिजरत के वजह से ही स्टेबिलिटी स्टेबल हैं, ठीक है, इस दुनिया पर, क्योंकि सभी लोग जितने भी इंसान हैं वो पहली हिजरत कर चुके हैं और वो पहली हिजरत है जन्नत से इस सरज़मीन तक, ठीक है, जन्नत से इस सरज़मीन तक जितने भी लोग हैं वो पहले आए और फिर इस ज़मीन पर आबाद हो गए। तो ये जो है हिजरत वो इस्तेहकाम यानी कि स्टेबिलिटी की अलामत है। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। आगे देखिए, खाना बदोश ज़िंदगी का कुम्हार है कैसे? जी बिल्कुल, जो खाना बदोश होते हैं, जिनको बंजारा बोलते हैं, जिनका घर स्थायी नहीं होता है, उन्हीं को खाना बदोश कहते हैं। तो वो ज़िंदगी का कुम्हार होते हैं। जी बिल्कुल, जो कुम्हार होते हैं ना, कुम्हार जानते हैं आप लोग, कुम्हार जो बर्तन को बनाते हैं, गाँव के लोग उसको कुम्हार बोलते हैं, ठीक है, बर्तन को वो कुम्हार ही लोग बनाते हैं। तो जिस तरह कुम्हार अपने बर्तन को बनाते हैं और उनका बर्तन बिगड़ जाता है तो फिर से दोबारा मिट्टी का लोई उस पर डालते हैं और फिर से बर्तन बनाते हैं, बिल्कुल उसी तरह खाना बदोश होते हैं यानी कि बंजारे होते हैं, उन वो घर बनाते हैं, ठीक है, और उनका घर मतलब बनाते बनाते बिगड़ गया तो फिर वो घर उजाड़ते हैं और फिर उसको बनाना स्टार्ट करते हैं। फिर और खाना बदोश जो होते हैं वो अपने वो अपना घर जो है एक जगह स्थायी नहीं रखते। आज यहाँ पर टेंट डाला, कल दूसरे जगह, फिर परसों तीसरे जगह, इस तरह कर कर उनका घर जो है एक जगह से दूसरी जगह चेंज होते ही रहता है, वो एक जगह स्थायी नहीं रहते हैं खाना बदोश, ठीक है। तो खाना बदोश जो है वो अपनी ज़िंदगी का कुम्हार होते हैं, वो अपनी ज़िंदगी को खुद ही बनाते हैं, ठीक है। आगे बढ़िए, मलिक सादिक ने शहज़ादे को किस बात की ताकीद की? मलिक सादिक जो है वो शहज़ादे को किस बात की धमकी दिए? तो वो इसी बात की धमकी दिए थे मलिक सादिक कि वो पर्चा दिए थे, एक फ़ोटो दिए थे शहज़ादे को मलिक सादिक, उस पर एक लड़की का फ़ोटो था जो बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। तो मलिक सादिक बोले, देखो इस लड़की को तुम्हें किसी भी हाल में ढूंढ कर लाना है, ये बहुत खूबसूरत लड़की है, अगर तुम इस लड़की को ढूंढ कर नहीं लाए, इसकी खूबसूरती पर तुम चले गए और तुम उधर ही रह गए इसको लेकर, तो मुझसे बड़ा दुश्मन कोई और नहीं होगा, तुमको किसी भी हाल में इस लड़की को मेरे पास ला कर लाना है, ठीक है। तो यही धमकी दिए थे मलिक सादिक। आगे बढ़िए, टोबा टेक सिंह की मौत किस जगह हुई? तो टोबा टेक सिंह यानी कि बिशन सिंह की मौत उस जगह पर हुई, उस ज़मीन के टुकड़े पर हुई जो ना ही पाकिस्तान का था वो टुकड़ा और ना ही वो हिंदुस्तान का था, जिस टुकड़े का कोई नाम नहीं था उस जगह पर टोबा टेक सिंह की मौत हुई, ठीक है। आगे बढ़िए, जिलानी बानो के दो नावलों का नाम बताइए। जिलानी बानो का कोई दो नावल बता देना है, एक है ईवान गज़ल और दूसरा है बारिश संग। दो, ख़त्म कहानी। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन यानी कि पंद्रह कि इब्राहिम सक्का की तालीम कहाँ तक हुई थी? तो इब्राहिम सक्का की तालीम हुई थी चौथे दर्जे तक, फोर्थ क्लास, चार क्लास तक ही पढ़े थे इब्राहिम सक्का, ठीक है। आगे बढ़िए, सवाल नंबर सिक्सटीन देखिए, अब्दुल रब और अब्दुल्ला भैंसा कौन थे? ठीक है, तो अब्दुल रब जो थे वो स्कूल के हेडमास्टर थे और अब्दुल्ला भैंसा जो थे वो सरपंच का बेटा था, ठीक है। बहुत अजीब व गरीब नाम है अब्दुल्ला भैंसा। आगे बढ़िए, अफसाना इब्राहिम सक्का के खालिक कौन है और यह किस मजमूए से अखज़ किया गया है? तो ये जो अफसाना है इब्राहिम सक्का, ये इब्राहिम सक्का नाम का कहानी के खालिक यानी कि लिखने वाले हैं सलाम बिन रज़ाक, और इस कहानी को शिकस्ता बूतों के दरमियान नाम के मजमूए से निकाला गया है, उससे उखज़ कर ये सलाम इब्राहिम सक्का नाम का अफसाना निकाला गया है, ठीक है, निकल कर आई है। आगे बढ़िए, देखिए अगला सवाल है, अकबर किस पर्चे के नौ रत्नों में शुमार शुमार होते हैं? तो अकबर इलाहाबादी जो हैं वो अवध पंच के नौ रत्नों में शुमार किए जाते हैं, शामिल किए जाते हैं, ठीक है। आगे देखिए, अकबर इलाहाबादी ने अपनी नज़्म का उन्वान बरक़ कलीसा क्यों रखा? अकबर इलाहाबादी जो है वो अपने पोएम, अपने कविता का टाइटल बरक़ कलीसा क्यों रखे? तो वो इसलिए रखे क्योंकि जब अकबर इलाहाबादी जो है वो जिस कलीसा में जाते थे, कलीसा का मतलब होता है चर्च, जहाँ पर ईसाई लोग मतलब इबादत करने के लिए जाते हैं। जिस तरह हिंदू मुस्लिम जो होते हैं मंदिर मस्जिद में जाते हैं इबादत करने के लिए, बिल्कुल उसी तरह जो है ईसाई लोग ईसाई लोग जाते हैं चर्च में इबादत करने के लिए। तो अकबर इलाहाबादी जिस चर्च में जाते थे उस चर्च में एक बहुत ज़्यादा खूबसूरत लड़की आती थी इबादत करने के लिए, जिसको वो बरक बोले हैं यानी कि बिजली बोले हैं, ठीक है। और उसकी खूबसूरती पर अकबर इलाहाबादी फ़िदा हो जाते हैं और उसकी खूबसूरती बयान करते हुए वो नज़्म लिख देते हैं यानी कि कविता लिख देते हैं, और जिसका टाइटल वो क्या दे दिए है, बरक़ कलीसा यानी कि चर्च की बिजली। कौन? वो खूबसूरत लड़की जिसका नाम रहता है मिस, ठीक है। आगे बढ़िए, सवाल नंबर ट्वेंटी यानी कि बीस है कि किस काम से मुतशायर कभी भी नहीं थकता? तो वो है जी हजूरी से, चापलूसी से जो है मुतशायर कभी भी नहीं थकता है, क्योंकि मुतशायर किसे कहते हैं? बनावटी शायर को। जो इंसान खुद असली शायर ना हो लेकिन अपने आप को शायर कहता हो, उसी को तो बोला जाता है मुतशायर। तो मुतशायर जो है वो हमेशा जी हजूरी, चापलूसी, लोगों के पीछे दुम हिलाने का काम करते रहते हैं अपनी रोज़ी रोटी को चलाने के लिए, ठीक है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है कि मुतशायर की नज़र में गमख्वार कौन है? ठीक है, तो मुतशायर की नज़र में यानी कि बनावटी शायर की नज़र में गमख्वार है पैरोडिया देने वाला, ठीक है। पैरोडिया देने वाले, पैरोडिया जो देने वाला है वो मुतशायर की नज़र में गमख्वार है, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है कि ममूले ने शाहीन का चोला बदल लिया, इससे शायर क्या कहना चाहते हैं? ममूले ने शाहीन का चोला बदल लिया। देखिए शाहीन एक पक्षी है जो बहुत ही ऊंचाई तक उड़ती है और ममूला जो है वो अपने आप को शा, शाहीन कहता है। ममूला जो उतनी ऊंचाई तक नहीं उड़ता तो वो अपने आप को शाहीन का चोला बदल लिया, मतलब अपने आप को शाहीन बोलता है। तो इससे शायर यही बताना चाह रहे हैं कि जिस तरह ममूले ने शाहीन का चोला बदल दिया, यानी कि जिस तरह ममूला अपने आप को शाहीन कहता है, बिल्कुल उसी तरह जो मुतशायर होते हैं वो अपने आप को असली शायर कहते हैं। जिस तरह ममूला ने शाहीन का चोला बदल लिया, बिल्कुल उसी तरह मुतशायर जो है असली शायर का चोला बदल लिया, ठीक है। इससे जो है शायर यही बताना चाहते हैं। आगे बढ़िए, गालिब ने वजीफ़ा ख्वार किसको कहा है? तो गालिब ने वजीफ़ा ख्वार अपने आप को कहा है, ठीक है, क्योंकि सरकार की पेंशन गालिब खुद भी लेते हैं, तो इसीलिए जो है गालिब, मिर्ज़ा गालिब अपने आप को वजीफ़ा ख्वार कहा है। आगे देखिए, चमन में किसके जाने से दबिस्तान खुल गया? तो चमन में मिर्ज़ा गालिब के जाने से दबिस्तान खुल गया। ठीक है, याकूब अलैहिस्सलाम और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम में क्या निस्बत है, क्या रिश्ता है? तो याकूब अलैहिस्सलाम और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम में बाप बेटे का रिश्ता है। आगे बढ़िए, बुलबुल गज़ल ख्वाह क्यों हो गई? तो बुलबुल गज़ल ख्वाह इसलिए हो गई क्योंकि वो शायर की हर एक दुख दर्द को देखी, शायर के हर एक दुख दर्द को पहचान कर, ठीक है, जान कर, समझ कर बुलबुलें जो है वो भी गज़ल गाने लगी। ठीक है, आगे देखिए, पहाड़ काटने वाले की इस्तिलाह किसने, किसके लिए इस्तेमाल की जाती है? तो पहाड़ काटने वाले की इस्तिलाह जो है वो फ़रहाद के लिए की जाती है। फ़रहाद जो है वो पहाड़ काटता है, तो पहाड़ काटने की इस्तिलाह जो है वो फ़रहाद के लिए मतलब यूज़ किया गया है। आगे बढ़िए, सवाल नंबर 28 है कि खलीलुर रहमान आज़मी का ताल्लुक़ उर्दू अदब के किस तहरीक से है? तो खलील खलीलुर रहमान आज़मी का ताल्लुक़ जो है वो तरक्की पसंद तहरीक से है। तो ये हो गया आप लोगों का अभी 28 क्वेश्चन। आगे मैं आप लोगों को बताती हूँ, पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। अब आगे बढ़िए, देखिए अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 29 कि अता का कवि ने क़ता तारीख़ गम अरशद किसकी मौत पर लिखा? ठीक है, अता के कवि जो हैं वो गम अरशद नाम का क़ता तारीख़ किसकी मौत पर लिखे थे? तो वो अपने बेटे अरशद की मौत पर लिखे थे। अपने बेटे अरशद की मौत पर गम का इजहार करते हुए वो क़ता तारीख़ लिखे, जिसका नाम क्या रख दिए? गम अरशद। ठीक है, और इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ सकता है आप लोगों को, मैं यहाँ पर बता दे रही हूँ कि अता का कवि और अरशद के कवि के बीच क्या निस्बत है, क्या रिश्ता है, इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ सकता है। तो अता का कवि जो है ना वो अरशद के कवि के पिता रहते हैं, फादर रहते हैं, और अरशद का कवि जो है अता के कवि के बेटे रहते हैं। तो अता के कवि और अरशद के कवि के बीच बाप बेटे का रिश्ता है। इस तरह से अगर क्वेश्चन पूछता है तो आप लोगों का ये जवाब दे देना है। फिलहाल इसका आंसर तो आप लोगों को मालूम चल गया कि अता का कवि जो है क़ता तारीख़ गम अरशद जो है अपने बेटे अरशद की मौत पर लिखे हैं। आगे बढ़िए, अगला सवाल है कि गम अरशद का कवि के दो बेटों का भी जिक्र है, दोनों का नाम बताइए। यहाँ पर आप लोगों को जो गम अरशद नाम का क़ता तारीख है, उस गम अरशद नाम के क़ता तारीख में अरशद के दो बेटों का भी जिक्र है, दो बेटों का भी नाम लिया गया है, उन दोनों का नाम क्या है यही आप लोगों को बताना है। तो उन दोनों का नाम है जमील और अकील। एक का नाम है जमील, दूसरा का क्या नाम है? अकील। तो दोनों बेटों का नाम आप लोगों को मालूम चल गया, ये हो गया आप लोगों का आंसर। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 31 है कि मीर अनीस के एक हम असर का नाम बताइए। मीर अनीस के एक हम असर का नाम है मिर्ज़ा सलामत हुसैन तबीर। ठीक है, अनीस का ताल्लुक़ किस दबिस्तान से है? तो अनीस का ताल्लुक़ जो है वो लखनऊ दबिस्तान से है। ये हो गया आप लोगों का आंसर।
आगे देखिए, अगला सवाल है सवाल नंबर थर्टी थ्री कि रत्ता की मौत कैसे हुई? तो रत्ता की मौत कुछ इस तरीके से हुई कि रत्ता का एक दिन तबीयत खराब हो गया और तीन चार दिनों तक उसका खून का दस्त होने लगा, जिसके वजह से एक दिन रत्ता जो है इंतकाल कर गया, वो इस दुनिया को रुखसत बोल गया और उसकी मौत हो गई। आगे देखिए, बादशाह की परेशानी क्यों बढ़ गई? तो बादशाह की परेशानी इसलिए बढ़ गई क्योंकि उसकी बीवी को, बादशाह की बीवी को सौदागर उठाकर लेकर भाग गया, जिसके वजह से बादशाह की परेशानी बढ़ गई। ठीक है, बादशाह के बच्चे कहाँ गए? तो बादशाह के जो बच्चे हैं, दो बच्चे रहते हैं। जब बादशाह अपनी बीवी को ढूंढने के लिए निकलता है तो रास्ते में नदी आती है। नदी को पार करने के लिए कुछ भी नहीं रहता है, तो बादशाह सोचता है कि क्यों ना मैं बड़े बच्चे को किनारे पर खड़ा कर देता हूँ और छोटे बच्चे को अपने कंधे पर रखकर नदी पार कर लेता हूँ। तो जैसे ही वो जो बादशाह है वो अपने बड़े बच्चे को नदी के किनारे खड़ा कर देता है और अपने छोटे बच्चे को कंधे पर बिठाकर तैर कर नदी पार करता है। जैसे ही बीच नदी में जो है बादशाह पहुंचता है तो बड़े बच्चे को भेड़िया उठाकर लेकर चली जाती है जो कि किनारे पर रहता है। और जैसे ही वो बड़ा बच्चा चिल्लाता है, चीखता है, तो बादशाह घूम कर देखते हैं अपने बड़े बच्चे को, तब तक कंधे पर से छोटा बच्चा नदी में गिर जाता है और उसके बाद से नदी उसको बहा कर लेकर चली जाती है। तो यहाँ पर बादशाह के दोनों बच्चे जो हैं, पहले जो बड़ा वाला बच्चा रहता है उसको भेड़िया उठा कर लेकर चली जाती है और छोटे बच्चे को नदी बहा ले जाती है। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। अगला देखिए, सौदागर ने बादशाह से क्या कहा? तो सौदागर जो है व्यापारी, वो आता है और बादशाह से कहता है कि मेरी बीवी को दर्द ज़े हो रहा है, यानी कि डिलीवरी की दर्द हो रही है, डिलीवरी होने वाली है, कोई हकीम नहीं मिल रही है, कोई दाई नहीं है, कृपया आप क्या करें, आप अपनी बीवी को मेरे साथ भेज दे ताकि मेरी मदद हो सके। यही जाकर सौदागर बादशाह को भेजता है और बादशाह वहाँ पर अपनी बेवकूफ़ी दिखाते हैं, अपनी बीवी को सौदागर को सौंप देते हैं और जैसे ही सौदागर उसकी बीवी को लेता है इतना तेज़ फरार होता है कि वापस नहीं लौटता है, लेकर भाग जाता है बादशाह की बीवी को। ठीक है, आगे देखिए, बादशाह किस मिजाज का आदमी था? तो बादशाह जो था वो बहुत ही अच्छा और नेक सीरत का था, वो अच्छे मिजाज का आदमी था, इसीलिए जितने भी लोग थे बादशाह को फरखंदा बख्त कहते थे, खुदा दोस्त के नाम से बादशाह को पुकारते थे। बहुत ही नेक दिल इंसान था बादशाह। ठीक है, आगे बढ़िए, डॉक्टर प्लेग से अपनी हिफाजत के लिए क्या काम करता था? तो डॉक्टर जो है प्लेग से अपनी हिफाजत के लिए, सुरक्षा के लिए जब वो आ, लौटता था क्वारंटीन नाम के जगह पर मरीज़ों को इलाज करके जब वो घर वापस लौटता था तो राम बालक साबुन से अपना हाथ धोता था, जर्म्स को मार देने वाली पानी से गरारे किया करता था, उसके अलावा पीठ जला देने वाली गरम गरम कॉफ़ी पीता था या फिर ब्रांडी पीता था। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है कि क्वारंटीन किस शय का नाम है? तो क्वारंटीन जो है वो जगह, एक जगह का नाम है जो कि शहर से बहुत दूर बनाई गई है और उसी जगह पर जितने भी प्लेग से पीड़ित व्यक्ति हैं, उन सभी प्लेग से पीड़ित व्यक्तियों को उस क्वारंटीन नाम के जगह पर ले जाकर रखा जाता है। तो क्वारंटीन क्या है, एक जगह का नाम है। आगे बढ़िए, क्वारंटीन ज़्यादा अमवात का बास क्यों हुई? क्वारंटीन जो है वो ज़्यादा मौत का कारण क्यों बनी? क्योंकि क्वारंटीन नाम का वो जगह था वो बहुत ही मतलब क्या बोला जाता है, गंदा हो गया था, क्योंकि जितने भी प्लेग से, ब्लैक नाम की बीमारी से पीड़ित व्यक्ति थे उन सभी को ले जाकर उस क्वारंटीन नाम के जगह पर रख दिया जाता था। अब क्वारंटीन नाम के जगह पर जितने भी व्यक्ति थे वो सब प्लेग से पीड़ित थे और वहाँ का माहौल एकदम गंदा हो गया था, कोई साफ़ सफाई, पूरा कचरा से वो भर गया था। वहाँ के लोग जो हैं क्वारंटीन नाम के जगह पर, वहाँ पर के लोग जो हैं वो लगातार मतलब एक के बाद एक मौतें हो रही थी और मौतों को देखकर जो वहाँ के मरीज़ थे अपने एक सामने दूसरे को, दूसरे मरीज़ों को दम तोड़ते हुए देखकर वो खुद मर जाया करते थे, ठीक है। और पूरा जो शहर के लोग हैं उस क्वारंटीन नाम के जगह जाने से डरा करते थे, बहुत डरते थे, ठीक है। तो जो है ना यही वजह था कि क्वारंटीन में सबसे ज़्यादा मौतें होती थी, क्योंकि वहाँ का माहौल गंदा हो गया था, कोई साफ सफाई करने वाला नहीं था, जितने भी लोग थे वो मर जाया करते थे। किसको देखकर? अपने सामने दम तोड़ते हुए मरीज़ों को देखकर, ठीक है। तो इसीलिए जो है क्वारंटीन ज़्यादा अमवात का बास बनी, यानी कि ज़्यादा मौत का कारण बनी। आगे बढ़िए, ज़रूरत से ज़्यादा ब्रांडी पीने का डॉक्टर पर क्या असर हुआ? तो ज़रूरत से ज़्यादा ब्रांडी जब डॉक्टर साहब पी लिए तो उनका नब्ज़ घोड़े की तरह दौड़ने लगा, वो पागलों की तरह हरकत करने लगे और एक पल के लिए तो डॉक्टर साहब को लगने लगा कि उनको भी प्लेग की बीमारी हो गई है। लेकिन जैसे जैसे डॉक्टर साहब के ऊपर से वो ब्रांडी का नशा उतरा तो उनको मालूम चला चलो मेरी प्लेग की बीमारी नहीं हुई है, ठीक है। आगे बढ़िए, अगला सवाल है सवाल नंबर 42 कि किस इनकलाब में तब्दीली की रफ्तार बड़ी धीमी रही है? तो वो है कि पुरतशद्दुद इनकलाब। पुरतशद्दुद इनकलाब का जो है ना तब रफ्त तब्दीली की रफ्तार बहुत धीमी रहती है। आगे बढ़िए, रात हंस हंस कर शायर से क्या कहती है? तो रात जो है वो हंस हंस कर कहती है शायर से कि चल किसी मैखाने में चल, यानी कि किसी शराब के खाने, शराब पीने वाले खाने में चल, या फिर किसी शहनाज के काशाने में चल, अगर वहाँ पर भी मुमकिन नहीं हो जाना तो किसी वीराने में चल, किसी शांति, किसी अलग जगह पर चल, ठीक है। आगे बढ़िए, वली शमाल हिंदुस्तान के शुरा को किस तरफ राग़ब किए? तो वो है रेख्ता गोई की तरफ। वली जो है वो शुमाल हिंदुस्तान को रेख्ता गोई की तरफ राग़ब किए, ठीक है। आगे बढ़िए, अगला सवाल है कि रासिख ने खसूसन किस किस सिन्फ में तबा आजमाई है, ठीक है। यानी कि रासिख अज़ीम आबादी जो है वो कौन कौन से सिन्फ लिखे हैं? वो अफसाना लिखे हैं कि नावल लिखे हैं कि गज़ल लिखे हैं कि खाका लिखे हैं, कौन कौन सी मतलब वो चीज़ें लिखे हैं। तो रासिख अज़ीम आबादी जो है ना लगभग सभी सिर्फ में तबा आजमाई है, लेकिन ख़ास तौर से वो सबसे ज़्यादा जो है गज़ल और मसनवी लिखे हैं रासिख अज़ीमाबादी, सबसे ज़्यादा गज़ल और मसनवी। तो दो चीज़ों में रासिख अज़ीमाबादी बहुत ज़्यादा तबा आजमाई है। कौन कौन सी? मसनवी और गज़ल, गज़ल और मसनवी दो चीज़ें, ठीक है। और ज़रूरी नहीं है कि सवाल इस तरह से पूछेगा कि रासिख ने खसूसन किस किस सिन्फ में तबा आजमाई है। सवाल इस तरह से भी पूछ सकता है कि रासिख किस किस सिन्फ में शगुफ़ थे, रासिख का किन किस सिन्फ में शगुफ़ था, इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ सकता है। तो इसका भी आंसर यही होगा कि रासिख जो थे, रासिख अज़ीमाबादी, वो गज़ल और मसनवी में ज़्यादा तबा आजमाए हैं, ठीक है, शगुफ़ थे उसमें। आगे बढ़िए, सवाल नंबर 46 है कि रासिख की मौत कब और कहाँ हुई? रासिख अज़ीमाबादी की मौत हुई है 1823 को पटना में। ये हो गया आप लोगों का आंसर। कसीदा की इब्तिदा किस ज़ुबान में हुई थी? तो कसीदा की इब्तिदा जो है यानी कि कसीदा की शुरुआत वो अरबी ज़ुबान से हुई थी। सबसे पहले अरबी ज़ुबान में कसीदा को लिखा था, फिर उसके बाद कसीदा जो है अलग अलग ज़ुबानों में लिखा जाने लगा। क्वेश्चन नंबर 48 है कि फ़ारसी ज़ुबान के किन कसीदा निगारों को सौदा ने अपने लिए नमूना बनाया? तो वो है सिराजुद्दीन अली खां, ठीक है। सिराजुद्दीन अली खां जो है वो एक कसीदा निगार है और उनको नमूना बनाया है मिर्ज़ा रफ़ी सौदा ने। ये जो सौदा है वो अपने अपने लिए सिराजुद्दीन अली खां को एक तरह से नमूना बनाया था, ठीक है। आगे बढ़िए, सौदा का सबसे मशहूर हजविया कसीदा कौन है? तो मिर्ज़ा रफ़ी सौदा का जो है मशहूर फेमस हजविया कसीदा है तज़हीक रोज़गार, ठीक है। आगे बढ़िए, मेहनत मेहनत वाले जब कदम बढ़ाए हैं बढ़ाते हैं तो क्या मुमकिन हो पाता है? तो मेहनत वाले जब अपना कदम को आगे बढ़ाते हैं, वो मेहनत करते हैं किसी काम को करने में, तो नामुमकिन काम भी मुमकिन हो जाता है, सागर भी अपना रास्ता दे देता है, पहाड़ से भी वो रास्ता निकाल लेते हैं मेहनत करने वाले, ठीक है। आगे बढ़िए, सौदा ने तकरीबन कितना कसीदा लिखे? तो सौदा जो है वो तकरीबन 300 कसीदे लिखे थे। हो गया है आप लोगों का आंसर। असर हाजिर के साथ शायर क्या सलूक करना चाहता है? तो असर हाजिर के साथ जो है शायर उसके हाथ में से खंजर को छीनकर यानी कि छुरी को छीनकर तोड़ देना चाहता है, ठीक है। असर हाजिर के सर पर जो ताज लगा हुआ है, उस ताज पर जो दमकता हुआ पत्थर जड़ा है, दमकता हुआ पत्थर लगा है, उसको भी शायर जो है वो तोड़ देना चाहता है। और शायर खुद बोल रहा है कि अगर कोई तोड़े या ना तोड़े, मैं उस पत्थर को तोड़ देना चाहता हूँ, ठीक है। आगे बढ़िए, शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब की ताबीर क्या है? तो शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब की ताबीर है मुल्क की आज़ादी, ठीक है। मुल्क की आज़ादी जब मिलने वाली थी तभी ये शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब नाम का नज़्म लिखा गया था, ठीक है। आगे बढ़िए, तर्ज़ अब्रू ख़मदार से आप क्या समझते हैं? तो इसका मतलब होता है तीखी नज़रें, ठीक है, तीखी नज़रें को बोलते हैं। आगे बढ़िए, अफसाना क्वारंटीन का खुलासा कीजिए। देखिए ये और ये क्वेश्चन जो है ये पाँच नंबर का आता है। अभी मैं आप लोगों को जितना भी क्वेश्चन कराई वो दो दो नंबर का था और आप लोगों को एग्जाम में दो दो नंबर का पाँच क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो जितना भी मैं आप लोगों को क्वेश्चन कराई वो दो दो नंबर का था, जो कि बहुत ज़्यादा VVI था। अब ये जो दोनों क्वेश्चन है ये पाँच नंबर का है।
और देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, अफसाना क्वारंटीन का खुलासा कीजिए। अब आप लोगों के उर्दू के बुक में पांच अफसाना है, कौन कौन सा? एक भूले बिसरे गीत, एक प्रॉमिस, एक टोबा टेक सिंह, एक इब्राहिम सक्का और एक क्वारंटीन। ये पांचों अफसानों को मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ और इन पांचों में से कोई एक ज़रूर पूछेगा खुलासा करने के लिए। देखिए जैसे कि यहाँ पर लिखा है अफसाना क्वारंटीन का खुलासा कीजिए, तो इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि अफसाना इब्राहिम सक्का का खुलासा कीजिए, या फिर इस तरह से भी पूछ सकता है कि अफसाना प्रॉमिस का खुलासा कीजिए। मतलब पांचों अफसानों में से जो कि मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ, उसी पांचों अफसानों में से कोई एक ना एक ज़रूर पूछेगा, ये मैं आप लोगों को गारंटी देती हूँ, लिख कर गारंटी देती हूँ। पांचों अफसानों में से एक ना एक अफसाना का खुलासा ज़रूर पूछेगा और इसीलिए आप लोगों को इन पांचों अफसाना का जो कहानी है वो जानना ज़रूरी है। और पांचों अफसानों को मैं पढ़ा चुकी हूँ। कौन कौन सा मैं आप लोगों को बता चुकी ना, भूले बिसरे गीत, प्रॉमिस, टोबा टेक सिंह, इब्राहिम सक्का और क्वारंटीन। इन पांचों में से एक ना एक ज़रूर पूछेगा। तो इन पांचों का, इन पांचों अफसाने में जो भी कहानी है उसको आप लोग देख लीजिए, समझ जाइए, ताकि आप लोगों को इसका आंसर लंबा चौड़ा करके लिखने में आसानी हो, ठीक है। और देखिए 56 क्वेश्चन है कि नज़्म बरक़ कलीसा का मरकज़ी ख़्याल वाज़ह कीजिए। नज़्म जो बरक़ कलीसा है, ये कविता का आप लोगों का मरकज़ी ख़्याल, अब आप इसको पढ़कर बरक़ कलीसा को, इस नज़्म को जानकर पढ़कर आप लोगों को क्या ख़्याल आया, थीम बता देना है बरक़ कलीसा का। अब देखिए नज़्म में भी ज़रूरी नहीं है कि बरक़ कलीसा का मतलब मरकज़ी ख़्याल पूछेगा। नज़्म में खेती भी नज़्म है, गुफ्तगू नाम का भी नज़्म है, ठीक है, हम नहीं जानते, आवारा भी एक नज़्म है, शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब वो भी नज़्म है। तो जितने भी, जितना मैं आप लोगों को नज़्म बताई इसमें से एक ना एक का ज़रूर आप लोगों का थीम पूछेगा, तो उसको आप लोगों को बता देना है। ज़रूरी नहीं है कि बरक़ कलीसा पूछेगा, गुफ्तगू भी पूछ सकता है, मेरा सफ़र नाम का नज़्म भी पूछ सकता है, उसके बाद से शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब या फिर हम नहीं जानते नाम का नज़्म का भी मरकज़ी ख़याल पूछ सकता है। तो मैं यहाँ पर इम्पॉर्टेंट समझते हुए दोनों बताई। अगर आप इन दोनों पर कमांड कर लेते हैं ना तो आप लोगों का दस नंबर पक्का है। अब पांचों अफसाने में से कोई पांचों अफसाना का आप लोग कहानी जान लीजिए, उसमें से एक ना एक पूछेगा तो उसमें से आप लोग का पाँच नंबर आ जाएगा। और नज़्म में जो आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ, बरक़ कलीसा भी पढ़ा चुकी हूँ, खेती भी पढ़ा चुकी हूँ, गुफ्तगू नाम का नज़्म भी पढ़ा चुकी हूँ, मेरा सफ़र नाम का भी नज़्म पढ़ा चुकी हूँ, हम नहीं जानते नज़्म भी पढ़ा चुकी हूँ, शिकस्त ज़िंदा का भी पढ़ा चुकी हूँ। तो जितना भी मैं नज़्म पढ़ा चुकी हूँ उन सभी नज़्म को अगर आप आप लोग देख लेते हैं ना और उसका थीम समझ जाते हैं कि उसमें क्या क्या बताया गया है उस कविता में, तो आप लोग आसानी से लिख देंगे और आप लोगों का पाँच नंबर पक्का आ जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों जो क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पाँच नंबर का ये, पाँच नंबर का ये, ठीक है। भले ही क्वेश्चन चेंज हो सकता है, अफसाना क्वारंटीन की जगह इब्राहिम सक्का या फिर बरक़ कलीसा की जगह कोई और नज़्म आ सकता है, ठीक है, लेकिन दोनों पाँच पाँच नंबर का पूछा जाएगा। तो इसको इम्पोर्टेंट समझते हुए मैं आप लोगों को बता दी, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे बढ़िए, जयप्रकाश नारायण का जमहूरियत में किस चीज़ पर यकीन नहीं था? तो जयप्रकाश नारायण को जमहूरियत के में तशद्दुद पर यकीन नहीं था। आगे बढ़िए, तालिब इल्मी के ज़माने में बेदी किस नाम से लिखते थे? तो तालिब इल्मी यानी कि स्टूडेंट लाइफ में जो राजेंद्र सिंह बेदी है वो मोहसिन लाहौरी के नाम से लिखते थे। तो ये हो गया आप लोगों का टोटल 58 क्वेश्चन जो, जो कि बहुत ज़्यादा वीवीआई है, यानी कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन है ये। अगर इन सभी क्वेश्चन पर अगर आप लोगों का कमांड हो गया तो आप लोगों के लिए आने वाला एग्जाम एकदम आसान लगने लगेगा। ठीक है, देखिए मैं जितना भी 58 क्वेश्चन कराई, मुझे लगता है कि आप लोगों को लगभग क्वेश्चन पर कमांड हो गया होगा, लगभग क्वेश्चन पर आप लोगों का आंसर याद हो गया होगा। अब दो तीन बार वीडियो को देख लेंगे ना तो पूरा 58 क्वेश्चन पर आप लोग कमांड कर लेंगे और सारा का आंसर आप लोगों का याद हो जाएगा। तो जितना हो सके जो, जो है ना इन सभी क्वेश्चन पर कमांड कर लीजिए, और ख़ास तौर पर ये जो मैं दोनों बताई, ठीक है, अफसाना में ज़रूरी नहीं कि क्वारंटीन पूछेगा, पांचों अफसाना आप लोगों को खल्लास कर लेना है, पांचों अफसाना का बस जान लेना है कि उसमें क्या क्या कहानी बताया गया है, और उसके बाद आप लोग सब जब समझ जाएंगे कि उसमें क्या क्या कहानी बताया गया था उसका खुलासा भी कर देंगे, है ना। तो पांचों अफसाने को मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, आप लोग जाकर पढ़ सकते हैं। और उसके बाद नज़्म में बरकी कलीसा जो भी मैं आप लोग को नज़्म पढ़ाई उसको आप लोग पढ़ लेंगे, तो यहाँ से आप लोग का दस नंबर तो पक्का है कि निकल जाएगा। तो ये हो गया बहुत ज़्यादा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट अब ये वीडियो था और ये सारा सब्जेक्टिव क्वेश्चन था। तो चलिए वीडियोस को लाइक शेयर तो आप लोग कर ही दिए होंगे, अगर नहीं किए हैं तो इंतज़ार किसका कर रहे हैं, धीरे से लाइक मारिए, सब्सक्राइब मारिए अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो, और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। और हज़ारों बार शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास, जितना हो सके, लेकिन लाइक एक ही बार कीजिएगा, दो बार करेंगे तो अनलाइक हो जाएगा, ठीक है। तो एक ही बार लाइक कीजिएगा, एक ही बार सब्सक्राइब, शेयर हज़ारों बार, लाखों बार कीजिए। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।